Hello everyone, this is Siddharth Patel, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम Unlawful Activities Prevention Act that is UAPA Act के बारे में पढ़ेंगे। अभी रिसेंटली ये न्यूज में भी आया था, आपने एडिटोरियल में देखा था, और एक पूरा ब्रीफ बैकग्राउंड देखेंगे कि ये एक्ट कैसे बना, इस एक्ट के कौन-कौन से प्रोविजंस हैं जो कि आज की डेमोक्रेसी में, जो कि आज के टाइम में ठीक नहीं है। ठीक, कुछ टॉपिक ऐसे हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, जैसे एक सेडिशन लॉ हो गया, जैसे UAPA Act हो गया। तो ये टॉपिक है ना अभी रिसेंट टाइम्स में बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है कि ये सही है या गलत है, या इनकी हमेशा मांग उठती रहती है कि इन एक्ट्स को क्या रिपील कर देना चाहिए, क्या अब सही वक्त आ गया है। तो इस वीडियो में हम एक कंप्लीट पूरा एक होलिस्टिक व्यू समझेंगे कि UAPA Act है क्या, इसका हिस्टोरिक ओरिजिन देखेंगे, प्लस रिसेंटली ये जो न्यूज़ में था तो हम रिसेंट इशू भी देखेंगे apart from the historical background, और आगे क्या होना चाहिए, पूरी प्रोसीजर क्या होना चाहिए, एक्ट को रहना चाहिए नहीं रहना चाहिए, क्या चेंजेस होना चाहिए, इस पूरे प्रोसेस को हम बहुत अच्छे से देखेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि ये एक्ट है क्या। The un, the Unlawful Prevention Act, the Unlawful Activities Prevention Act 1967 is an Indian law aimed at effective prevention of unlawful activities association in India. Its main objective was to make power available to the state for dealing with activities directing the directing against the integrity and sovereignty of India. अभी आप बोलोगे कि सर कुछ ज़्यादा समझ में नहीं आया, तो अभी आप इतना समझो कि ये जो एक्ट है ये एक इंडियन एक्ट है, ठीक है, ये हमें पता है, और एक्ट की उससे नाम से समझो Unlawful Activities Prevention Act, तो मतलब ये कोई अनलॉफुल जो एक्टिविटीज है उसको रोकने के लिए एक्ट बनाया गया है ना, कोई अनलॉफुल एक्टिविटीज है उसे रोकने के लिए एक्ट बनाया गया है। और वो अनलॉफुल एक्टिविटी क्या होगी कि कोई भी ऐसी बात जो कि इंडिया की सोवरेनिटी और इंटीग्रिटी पे बात आएगी, ठीक है, देश की अखंडता और प्रभुता पे जो बात आएगी उससे रिलेटेड ये एक्ट है, ठीक है, कि कोई भी ऐसी एक्टिविटी जिससे कि इंडिया की इंटीग्रिटी और इंडिया की सोवरेनिटी को खतरा है तो वो अनलॉफुल एक्टिविटीज का पार्ट हो जाएगी। इस एक्ट का ओरिजिन कौन से ईयर में हुआ था? इस एक्ट का ओरिजिन 1967 में देखते हैं हम, ठीक है, 1967 में इसका ओरिजिन है। अभी इतना I hope इतनी चीज तो आपको क्लियर हो गई होगी जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूं, ठीक है। अब और आगे देखते हैं। अब बेसिकली हुआ ये था कि 1962 में चाइना के साथ हमारा वार था, अगर आपको ध्यान हो तो, और जैसे ही देश को आज़ादी मिली तो बहुत ज़्यादा ये जितने भी प्रिंसली स्टेट्स थे इनको मर्ज करना, ठीक है, ये सारे बहुत सारे चैलेंजेस थे। Plus apart from the that जैसे कुछ कुछ स्टेट्स है ना डिमांड कर रहे थे अपनी ऑटोनॉमी के लिए, ठीक है, कुछ कुछ स्टेट्स अपनी ऑटोनॉमी के लिए डिमांड कर रहे थे। तो हम देखते हैं कि एक टाइम पे तमिलनाडु, ठीक है, जो आज के टाइम में उस टाइम पे मद्रास, then जो तमिलनाडु है वहां पे बात हुई थी, वहां की एक पॉलिटिकल पार्टी है डीएमके, ठीक, वहां पे इस पॉलिटिकल पार्टी ने बात की थी कि अगर हम सत्ता में आ जाते हैं, ठीक, तो हम इंडिया से एक अलग, हम इंडिया से अलग होना चाहेंगे, हम हमारा एक अलग ही राज्य, हम हम हमारा एक अलग ही देश बनाना चाहेंगे, ठीक है। ये उस टाइम की बात थी, आज की डीएमके की बात नहीं कर रहे हम, उस टाइम के डीएमके की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो उसमें कंफ्यूज नहीं होना क्योंकि पॉलिटिकल पार्टी आज भी है, लेकिन आज के टाइम में ये पॉलिटिकल पार्टी ऐसी कोई डिमांड नहीं करती है, ठीक। तो उस टाइम पे एक ये सिचुएशन थी। तो अगर ऐसे देखो, अगर ऐसे कोई स्टेट बोलने लग गया कि हमें इंडिया से अलग होना है, हम हमारा स्टेटहुड, हम हमारा एक कंट्री अलग बनाएंगे, तो ये इंडिया की सोवरेनिटी और इंटीग्रिटी पे बात आई है ना, ऐसे तो फिर सब स्टेट अपनी ऑटोनॉमी की मांग करने लग जाएंगे। प्लस हमने देखा था 1962 में चाइना के साथ हमारा वॉर हुआ था, तो उस वॉर के कारण ये वाली आवाज़ थोड़ी सी दब गई थी, क्योंकि तब हम ज़्यादा टाइम, तब हम ज़्यादा बात उस चीज़ पे करने लग गए थे। लेकिन गवर्नमेंट को शुरू से ये लगा था कि ऐसी चीज़ें तो कल को और भी हो सकती ना, इन चीज़ों को कहीं ना कहीं हमें रोकना तो होगा, तो इसके लिए गवर्नमेंट ने इस एक्ट के बारे में सोचा। अब आपको एक पूरा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड समझ में आ गया होगा। Article 19 which guarantees the fundamental freedoms, which guarantee the fundamental freedom of expression, assembly and association has con has continuously been defended since 1951. ठीक है, ये जो फंडामेंटल राइट है, जो आर्टिकल 19 है, freedom of free speech and expression वाली जो है, राइट टू असेंबल वाली जो है, इनको सरकार हमेशा से ही थोड़ा सा ब्रेक मानना चाहती थी इन पे, क्योंकि सरकार को लगता था फ्री स्पीच के नाम पे ये लोग कुछ भी बोल देंगे कि हमें देश से अलग होना है। तो गवर्नमेंट इनिशियली स्टार्टिंग से चाहती थी कि इन ये जो फंडामेंटल राइट्स है इसको थोड़ा सा कर्टेल किया जाए, ठीक। The first amendment amended Article 19 to add the word reasonable before before restrictions, ठीक है। फिर फर्स्ट Amendment Act ने क्या किया, जो हम लोग आज के टाइम पे जो वर्ड देखते हैं ना आर्टिकल 19 में, आपने देखा होगा रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन, तो फर्स्ट Amendment Act ने कौन सा वर्ड ऐड किया, इसने वर्ड ऐड किया रीजनेबल वर्ड ऐड किया before restriction and add a public order as one as one more ground for abridging fundamental rights, ठीक है। और एक पब्लिक ऑर्डर का एक वर्ड और ऐड कर दिया कि पब्लिक को देखते हुए, ठीक है, ये राइट्स कभी कर्टेल की जाती है कि पब्लिक ऑर्डर मेंटेन रहे, ठीक है। इसके बारे में हमने आर्टिकल 19 में भी बात की थी। लेकिन ये जो वर्ड रीजनेबल आया है, ये रीजनेबल वर्ड कहां से आया है, फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन Amendment Act से आया है। इसका ओरिजिन है first constitution amendment act. Clear. Now in 1962 In 1962 war, secession threats from Tamil Nadu political groups in 1960s. ठीक है, अब वही वाली बात है कि गवर्नमेंट, अब आप पूरा फिनोमेना समझो। एक तो सरकार शुरू से चाहती थी कि आर्टिकल 19 पे कर्टेल लगाया जाए, ज्यादा फ्री स्पीच हम नहीं दे सकते हैं क्योंकि फ्री स्पीच के नाम पे लोग कुछ भी बोलने लग जाएंगे। हो सकता है जो ये पॉलिटिकल लीडर है अपने भाषणों से लोगों को इन्फ्लुएंस करे और देश में ही एक आपस में अंदर के अंदर एक विद्रोह स्टार्ट हो जाए। क्लियर। प्लस हमने देखा कि हमारा ऑलरेडी हमने अगर हम बाहर के टुवर्ड्स देखें, इंडियन फॉरेन पॉलिसी के टुवर्ड्स देखें, इंटरनेशनल एरिना के टुवर्ड्स देखें, तो हमको चाइना के साथ वार, फिर 71 में वापस पाकिस्तान के बाद पाकिस्तान के साथ में वॉर, तो ये सारी चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें हम हमारी कंट्री को फेस करनी पड़ रही थी। ऐसे में अगर आप सोचो, अगर इंटरनली भी अगर क्राइसिस स्टार्ट हो जाए तो देश की स्थिति क्या होगी, क्योंकि हमें एक्सटर्नल अग्रेशन से भी लड़ना है और इंटरनल में भी अगर ये कुछ डिस्टर्बेंस ऐसे क्रिएट हो जाए तो उनसे भी लड़ना होगा। इसलिए गवर्नमेंट ने एक कमेटी बनाई, committee on national integration and regionalism appointed by National Integration Council recommended further restrictions on fundamental rights in 1963। ठीक है, एक कमेटी बनाई, ठीक, किसने, कौन कमेटी किस पे थी, नेशनल इंटीग्रेशन और रीजनलिज्म के लिए कमेटी बनाई थी जो कि अपॉइंट की गई थी, नेशनल इंटीग्रेशन काउंसिल ने इस कमेटी को अपॉइंट किया था। तो इस कमेटी ने ऐसा बोला कि फंडामेंटल राइट्स पे थोड़े से रेस्ट्रिक्शंस लगाना तो जरूरी है, नहीं तो हम ये राइट्स एब्सोल्यूट तो नहीं दे सकते सिटीजन्स को, नहीं तो चीजें ठीक नहीं होगी। ठीक है, यहां तक आपको समझ में आ गया, I hope आपको ये वाली चीज भी समझ में आ गई है। Then article 16, the 16th Constitution Amendment Act 1963 was enacted empowering Parliament to impose by law reasonable restrictions in the interest of sovereignty and integrity of India on the, ठीक है, फिर 16 Constitution Amendment Act ने कुछ कुछ रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस और लगाए। रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस क्यों लगाए? क्योंकि इंडिया की सोवरेनिटी और इंटीग्रिटी का प्रोटेक्ट करना थे। ठीक है, रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस का ग्राउंड यही था कि इंडिया की सोवरेनिटी और इंटीग्रिटी पे कोई खतरा नहीं हो। तो freedom of speech and expression, right to assemble peacefully without arm, right to form association और यूनियंस, इन पे रेस्ट्रिक्शंस लगाए। आपने रेस्ट्रिक्शंस देखे होंगे ना, तो रेस्ट्रिक्शंस में एक पॉइंट ये भी था ना कि sovereignty and integrity of India पे कोई बात नहीं आनी चाहिए। Clear? The bill was passed by both the houses of parliament and received the assent of president on 30th December 1967. फिर ये एक बिल इंट्रोड्यूस किया, Unlawful Activities Prevention Act। ठीक है, तो ये पहले तो बिल ही था ना, पास होने के बाद में ये एक्ट बना, तो इस बिल को इंट्रोड्यूस किया। ये बिल इन इन सारी चीजों पे इन सारी चीजों पे रेस्ट्रिक्शंस लगाता है। ठीक है, अब इंडिया कोई भी ऐसी कोई अनलॉफुल एक्टिविटीज को इस एक्ट के तहत किसी को भी मतलब गिरफ्तार कर सकता है। ठीक है, हमारी कंट्री में सरकार इस इस लॉ के तहत किसी को भी गिरफ्तार कर सकता है, लेकिन किसी को भी मतलब ये नहीं है कि तुम सड़क पे चल रहे हो तुम्हें गिरफ्तार कर लिया हो। किसी को भी इन द सेंस कोई पर्सन जो इंडिया की सोवरेनिटी और इंटीग्रिटी पे आज किसी पर्सन के कारण इंडिया की सोवरेनिटी और इंटीग्रिटी पे आंच आ रही हो, उसको सरकार गिरफ्तार कर सकती है। अगर जैसे मान लो किसी ने बोल दिया है, ठीक है, कि मुझे देश से अलग होना है, मेरे इस स्टेट को देश से अलग होना है, हम ऑटोनॉमी की मांग करते हैं, तो गवर्नमेंट इस एक्ट के तहत आपको अंदर कर सकती है। क्लियर?
India state could not declare associations that sought secession from India as unlawful. In this way, UAPA give power to the central government to impose all India bans on association. ठीक है, तो अब गवर्नमेंट के पास में पावर आ गई। क्या पावर आई गवर्नमेंट के पास में कि कुछ एसोसिएशन, एसोसिएशन मतलब क्या है, ग्रुप्स, कुछ एसोसिएशन को, कुछ जो एसोसिएशन, जो ग्रुप्स बात कर रहे हैं कि सरकार के हमको देश से अलग होना है या फिर जिससे इंडिया की सोवरेनिटी या, सोवरेनिटी या इंटीग्रिटी को खतरा है, उनको, उनको सरकार अंदर कर सकती है, उन पे बैन भी लगा सकती है। उन ऑर्गेनाइजेशन पे हम लोग आज देखते हैं ना कि इस ऑर्गेनाइजेशन को बैन कर दिया, इस टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को बैन कर दिया। कैसे बैन करते हैं? इन, इस एक्ट के तहत बैन किया जाता है उनको। ठीक है, मोस्ट ऑफ the time इस एक्ट के तहत उनको बैन कर दिया जाता है। क्लियर है? ये वाली चीज़ आपको समझ में आ गई है। ठीक है, अब उस टाइम जैसे चाइना से भी वॉर चल रहा था तो कुछ लोग जो कम्युनिस्ट पार्टीज वगैरह थी वो चाइना का साथ देने लग गई थी कि नहीं नहीं वो सही है। तो ये चीज़ें गलत है ना, एक तो हमारा देश उनसे लड़ रहा है, एक तो हमारा देश चाइना से लड़ रहा है, ऊपर से आप दुश्मन का ही साथ दे रहे हो, तो इस तरीके की चीज़ें उस टाइम पे ज़रूरत लगी थी। अब आपको पूरा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड क्लियर हो गया है कि नाइनटीन सेवन, 1967 में एक्ट आया, इस एक्ट का रीज़न क्या था, आपके मन में एक पूरी स्टोरी बन चुकी है। मुझे इतना क्लियर है कि आपको चीज़ें समझ में आने लग गई है कि इस एक्ट की ज़रूरत क्यों थी और इसने किस-किस चीज़ों पे रेस्ट्रिक्शंस लगाया। क्लियर है? लेकिन यहाँ पे आपको जो वर्ड है उसको ध्यान रखना है, एसोसिएशंस। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एसोसिएशंस की बात की गई है। ठीक है, इस पे हम बाद में आएंगे क्योंकि ये वर्ड इस लेक्चर के एंड तक आपको समझ में आएगा कि इसको चेंज कर दिया गया है। ठीक है, सो आप एसोसिएशन पे ध्यान रखिएगा। Then main provision, till 2004, unlawful activities referred to the actions related to secession and cessation of territory. Following 2004 amendment, Terrorist Act was also added to the list of offences. अब कोई भी एक्ट बनता है, ठीक है, हमने बहुत सारे एक्ट देखे, जैसे हम लोगों ने आरटीआई पढ़ा तो आरटीआई में अमेंडमेंट आया ना, तो चीज़ों एक्ट्स में समय के साथ साथ कुछ कुछ चेंजेस आते हैं, सरकार अपने हिसाब से उसमें कुछ चीज़ ऐड करती है, कुछ चीज़ डिलीट करती है। ठीक है, अब 1967 का ये लॉ, 1967 का ये एक्ट 2021 तक एक जैसा तो नहीं चलेगा ना, कितना लंबा टाइम पीरियड हो गया है, इसमें सरकार ने बहुत सारे चेंजेस किए हैं, बहुत सारे बीच-बीच में अमेंडमेंट्स आए। तो जो जो इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट्स हैं हम उनको देखेंगे, जो हमारे पर्सपेक्टिव से जानना जरूरी है हम उन्हें देखेंगे। क्लियर? तो 2004 तक क्या हुआ था? 2004 तक अनलॉफुल एक्टिविटीज की डेफिनेशन क्या थी? अब इस एक्ट का नाम है अनलॉफुल एक्टिविटीज, तो अनलॉफुल एक्टिविटीज की कुछ ना कुछ डेफिनेशन होनी चाहिए। तो 2004 तक अनलॉफुल एक्टिविटीज, अनलॉफुल एक्टिविटीज या फिर अनलॉफुल एक्शंस उन्हें कहा जाता था जो कंट्री से अलग होने की बात करते थे, जो इंडिया की सोवरेनिटी या इंटीग्रिटी पे खतरा थे, सिर्फ उनको कहा जाता था।
लेकिन following the 2004 amendment terrorist act was added into the list of offences. लेकिन 2004 के अमेंडमेंट में कोई भी टेररिस्ट एक्ट भी है वो किस में आ जाएगा, वो टेररिस्ट एक्ट को भी यूएपीए के तहत उनके अंदर उनके खिलाफ एक्शंस लिया जा सकता है। ठीक है, 2004 के बाद में टेररिस्ट एक्ट को भी यूएपीए के अंदर उनके खिलाफ उनके खिलाफ एक्शंस लिया जाता है। लेकिन 2004 से पहले सिर्फ ऐसा था, सेसेशन मतलब जो देश से अलग होने और इन सारी चीज़ों से रिलेटेड जो बात थी, सिर्फ वही यूएपीए के अंदर आते थे, सिर्फ वही वाले प्रोविजंस यूएपीए के अंदर आते थे। क्लियर है? अब इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी, क्योंकि इसका भी कोई ना कोई रीज़न होगा कि सर इस चीज़ को क्यों ऐड किया गया, इस टेररिस्ट एक्ट को पहले क्यों नहीं ऐड किया गया और बाद में क्यों ऐड किया। देखो बहुत बहुत सारे एक्ट थे, ऐसा नहीं है कि सिर्फ यूएपीए ही एक इंडिया में एक्ट है, जैसे टाडा था, पोटा था, है ना, ये सारे ये सारे बहुत सारे एक्ट पहले से थे जो टेररिज्म को कर्ब करने के लिए, ठीक है, जब खालिस्तान मूवमेंट बना था तब और एक्ट कुछ बनाए गए थे, तो ऐसे बहुत सारे एक्ट हैं इंडिया में। लेकिन ये जो एक्ट थे, जैसे पोटा जो एक एक्ट इंट्रोड्यूस किया गया था जब पार्लियामेंट में अटैक हुआ था 2001 पे, ठीक है, तब उस एक्ट को इंट्रोड्यूस किया गया था। तो तब जो पार्टी अपोजिशन में थी that is Congress, उस टाइम पे कांग्रेस अपोजिशन में थी, तो उन्होंने बोला था जब सरकार, जब बीजेपी सरकार में थी, ठीक है, तब उन्होंने बोला था कि ये बहुत डार्कोनियन लॉ है, ये पोटा वगैरह ये जो आप लॉ लेके आए हो ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक। तो कांग्रेस ने वादा किया था कि हम इस एक्ट को हटा देंगे अगर हम सरकार में आ गए तो। अब वो सरकार में आ गए, अब इस एक्ट को हटाना तो पड़ेगा ना, क्योंकि उन्होंने वादा किया है, वादा किया है तो हटाना तो पड़ेगा। तो उन्होंने उस एक्ट को रिपील कर दिया, उस एक्ट को खत्म ही कर दिया, ठीक है, उस एक्ट को रिपील कर दिया। और उस एक्ट, वो एक्ट जो था, वो एक्ट जो था पोटा, ठीक है, ये एक्ट का क्या काम था, इस एक्ट को रिपील किया गया। ये एक्ट टेररिज्म से डील करता था। किससे डील करता था? टेररिज्म से, ठीक है। ये एक्ट जो था ये टेररिज्म से डील करता था। तो कांग्रेस ने ये किया, ये किया कि इस एक्ट के जो प्रोविजंस थे ना वो उठा के इस एक्ट में ले आया, यूएपीए में ले आया, ठीक है। तो तभी से 2004 से यहाँ पे टेररिस्ट एक्ट्स को इंक्लूड कर दिए गए जो कि इस एक्ट में थे। लेकिन इस एक्ट को जब रिपील कर दिया गया तो इस एक्ट के जो भी मेन और जो भी इंपॉर्टेंट प्रोविजन हम कह सकते हैं उनको क्या किया सरकार ने, उनको सरकार ने इस वाले Unlawful Activities Prevention Act के अंदर लेके आ गई। अब उनकी भी मजबूरी थी क्योंकि ऐसे भी कुछ कुछ लॉज, देखो कुछ कई बार ऐसे कुछ लॉज होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जिस हिसाब से हमारी ज्योग्राफी वगैरह है, जिस हिसाब से हम ये सारी गतिविधियां देखते हैं कि इंडिया में टेररिज्म का बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस है या फिर हमारे यहाँ ये थोड़ी बहुत चीज़ें चलती रहती है, तो इसके तहत कुछ ना कुछ लॉ होना चाहिए। एकदम हम पूरी लिबर्टी भी नहीं दे सकते, ठीक है।
तो कुछ ना कुछ कर्ब करने के लिए भी होना चाहिए। तो फिर कांग्रेस ने सोचा कि अब उन टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन और उन सबसे कैसे डील किया जाएगा, तो उन सबको इसके अंदर लेके आ गए थे UAPA के अंदर। ठीक, यहाँ तक आपको बातें समझ में आ गई होंगी, आपको पूरी चीजें यहाँ तक क्लियर हैं। The act assign absolute power to the central government. By the way, if center deems an activity as an unlawful, then it may then it may by the way of official gazette declare it so. ठीक है, अब इस एक्ट ने सेंट्रल गवर्नमेंट को पावर दे दी। कोई भी एक्टिविटी, सरकार को कोई भी एक्टिविटी लगती है जो कि ये टेररिज्म वगैरह से डील करती है तो गवर्नमेंट उसे नोटिफाई कर सकती है। ठीक है, कोई भी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को बैन कर सकती है गवर्नमेंट, ये टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, देश के लिए खतरा है तो उसको बैन कर दिया। ठीक, Under UAPA, the investigation agency can file a charge sheet in maximum 180 days after the arrest and duration can be extended further in intimating the court. अब इस एक्ट का जो सबसे ज्यादा क्रिटिसिज्म है वो इस पॉइंट पे देखो, जो सबसे ज्यादा इस एक्ट का क्रिटिसिज्म है वो इस पॉइंट पे है। इस पॉइंट पे क्यों है कि मान लो आपको UAPA के तहत अंदर कर दिया गया, ठीक है, किसी भी कारणवश कोई भी टेररिस्ट एक्टिविटीज में इंडल्ज होने के कारण UAPA के तहत अंदर कर दिया गया, तो यहाँ पे छह महीने तक चार्जशीट फाइल नहीं की जाती है। मतलब छह महीने तक चार्जशीट फाइल नहीं कर नहीं भी करे तो भी चल सकता है। इसका मतलब यह है कि छह महीने तक आपको जेल में रहना, आप, आप कोर्ट में नहीं जा सकते, आप बेल के लिए नहीं जा सकते छह महीने तक कि मुझे बेल है कोई मेरी बात भी सुन लो, ये सारी चीज़ें नहीं हो सकती। ये छः महीने तक की ये जो 180 डेज है, ठीक है, 180 डेज लगभग लगभग छः महीने की बात हुई, 180 डेज तक चार्जशीट फाइल नहीं कर करी जा सकती और इस पीरियड को बाद में एक्सटेंड भी किया जा सकता है। क्लियर है? तो इसलिए इसको इसका क्रिटिसिज्म होता है कि मान लो फॉर एग्जाम्पल आपको या मुझे, ठीक है, मेरा एग्जाम्पल ले लेते हैं कि मुझे किसी एक्टिविटी के तहत अंदर कर लिया गया हो UAPA Act के तहत, अब मैं बेगुनाह हूं, लेकिन जो छः महीने मुझे जो जेल में बिताने होंगे, जो वहां पे मुझे टॉर्चर सहना होगा, क्योंकि मेरा तो अभी इन्होंने चार्जशीट फाइल की नहीं है और छः महीने तक ये लोग कम से कम मेरा टॉर्चर तो होगा ही वहां पे, क्योंकि मैं इतने अच्छे एक्ट के तहत अंदर गया हूँ, ठीक है, तो वहाँ पे मेरे साथ टॉर्चर वगैरह होगा। लेकिन जब कोर्ट में बात आती है कुछ टाइम बाद, जब कोर्ट में 180 दिन बाद में जब कोर्ट की चार्जशीट वगैरह फाइल होती है, जब मैं भी कोर्ट में आके अपनी गवाही दे सकता हूँ, तब मुझे समझ में आता है कि तब मतलब कोर्ट अगर ये डिसीजन दे दे कि ये इंसान बेगुनाह है तो मेरी लाइफ के तो छः महीने गए ना। तो एक तरीके से ये पर्सन की लिबर्टी, ठीक है, ये मेरी राइट को मेरी राइट को ये खतरा दे रहा है। एक तरफ सिक्योरिटी है देश की और एक तरफ एक इंडिविजुअल की राइट्स है, तो इनका बैलेंस, इस वजह से इसका क्रिटिसिज्म है। क्लियर है?
क्रिटिसिज्म पे हम और अच्छे से बात करेंगे, हम कुछ डेटा फिगर्स इन सबको एनालाइज करेंगे। बस मैंने आपको एक ओवरऑल अंडरस्टैंडिंग के लिए बताया, क्योंकि अभी तक आपने सारी अच्छी अच्छी बातें सुनी कि हाँ ऐसा ज़रूरी है, ऐसा ज़रूरी है, ऐसा ज़रूरी है। अभी तक आपके मन में ये स्टोरी चल रही है कि हाँ ऐसा एक्ट होना ज़रूरी है, लेकिन वही वाली बात है कि कोई भी कोई भी कॉइन के हम बोलते हैं ना कि दोनों पहलुओं को देखना चाहिए, तो एक पहलू अब आपने देख लिया है, अब आपको दूसरा पहलू देखना है जो इस एक्ट का क्रिटिसिज्म है, हमें उस पहलू पे भी बात करना ज़रूरी है। क्लियर है यहाँ तक? I hope आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई हैं। Then both Indian and foreign national can be charged. It, it will be applicable to the offender in the same manner even if the crime is committed on the foreign land outside India. अब इस एक्ट के तहत फॉरेन नेशनल को भी चार्ज किया जा सकता है, और ऐसा कोई एक्ट जो फॉरेन लैंड पे भी कमिट किया हो इंडिया के खिलाफ, ठीक है, तो भी उसको सेम सेम वे में ही पनिशमेंट मिलेगा, सेम क्राइम ही हम मानेंगे। ऐसा नहीं कि इंडिया में करा तो ही, बाहर भी किया तो भी हम वही मानेंगे। It has death penalty and life imprisonment as an highest punishment. यहाँ पे इंसान को डेथ पेनाल्टी भी होती है और लाइफ इम्प्रिजनमेंट भी होता है, ठीक है, लाइफ इम्प्रिजनमेंट भी होता है क्योंकि एक्ट ही बहुत ज़्यादा खतरनाक है। या तो तुम टेररिज्म में कहीं उलझे हुए हो या तुमने कहीं देश की ऐसी कोई बात कर दी हो। नाउ हम बात करते हैं कन्विक्शन रेट्स पे। कन्विक्शन रेट से पहले हम एक बारे में बात करते हैं, हम अमेंडमेंट की बात करते हैं दो, जो 2019 में लेके आए गए। फिर हम उसके बाद में हम कन्विक्शन रेट्स पे आएंगे कि कितने केस फाइल हुए, कितने में से कितने केस सही निकले, कितने केस मत, कितने केस को सरकार ने मतलब कोर्ट ने बोला कि नहीं ये तो झूठा केस है, ये तो यूएपीए के तहत यूएपीए के तहत इसमें ऐसा कुछ है ही नहीं, ठीक है। तो पहले हम अमेंडमेंट की बात करते हैं, जो रिसेंट अमेंडमेंट हुए इस एक्ट में 2019 में, हम उसके बारे में बात करते हैं, ठीक है। In August 2019, Parliament cleared the Unlawful Activities Prevention Amendment Bill 2019 to designate individual as terrorist if individual commits or participate in act of terrorism, prepares for terrorism, promote terrorism or is otherwise involved in terrorism. सबसे इंपॉर्टेंट जो प्रोविजन है, अब तक जो हम बात कर रहे थे, अगर आपको ध्यान हो तो हम क्या बात कर रहे थे, मैंने आपको बोला था वर्ड एसोसिएशन पे ध्यान रखना है ना, मैंने आपसे ये बोला था ना कि वर्ड एसोसिएशन पे ध्यान रखना। अब तक ये एक्ट सिर्फ और सिर्फ ग्रुप्स पे काम करता था, एक पूरी ऑर्गेनाइजेशन है, एक पूरा ग्रुप है, एक पूरा एसोसिएशन है, उस पे काम करता था। लेकिन 2019 के बाद में ये सीधा सीधा इंडिविजुअल पे भी ये एक्ट लगेगा। किस पे लगेगा? इंडिविजुअल पे भी ये एक्ट लगेगा, ठीक है। एक इंडिविजुअल पे भी ये एक्ट लागू हो सकता है, एक अकेला इंसान भी टेररिस्ट एक्टिविटी में इन्वॉल्व हो सकता है। मतलब कि मैंने रातों रात घर में बम बना लिया और मैंने फेंक दिया, ठीक, एक अकेला इंसान भी टेररिस्ट एक्टिविटी में इन्वॉल्व हो सकता है। इस एक्ट के तहत अब जो नया जो एक्ट है, जो अमेंडमेंट के बाद में जो एक्ट है, अब उसमें यूएपीए में कौन-कौन इन्वॉल्व है, उसमें एसोसिएशन तो इन्वॉल्व है ही, ठीक है, एसोसिएशन तो पहले से इन्वॉल्व थी, लेकिन प्लस अब एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल को भी जेल के अंदर डाल दिया जा सकता है कि तुम टेररिस्ट एक्टिविटी में इन्वॉल्व थे, ठीक। और टेररिज्म की कोई डेफिनेशन नहीं, आप एक चीज ध्यान रखो, टेररिज्म की बहुत वेग डेफिनेशन है। हम टेररिज्म जो बुक में पढ़ते हैं वो सारी चीजें अलग है, लेकिन जब लॉ को इंप्लीमेंट करने की बात आती है, जब इस एक्ट को इंप्लीमेंट करने की बात आती है, तो तब आप सोचिए कि टेररिज्म की डेफिनेशन कितनी वेग होगी। टेररिज्म में किसी को भी इंक्लूड कर लिया जा सकता है। हो सकता है मैं कोई धरना प्रदर्शन कर रहा हूँ सरकार के खिलाफ, मुझे अंदर कर दिया हो कि तुम पब्लिक को उकसा रहे हो। अब मैं तो गवर्नमेंट की किसी पॉलिसी से खुश नहीं हूँ, लेकिन उन्होंने मुझे यूएपीए के तहत अंदर डाल दिया जेल में। सो इसकी कोई डेफिनेशन नहीं है, तो इसका मिसयूज होता है। Second point of the criticism जो मैं आपको बता रहा हूँ। Now A similar provision already existed in Part 4 and Part 6 of the legislation of organization that can be designated as terrorist organization. ठीक है, अब सेम इसी एक्ट में वही जो चीजें ये सारी लिखी है, जो एक इंडिविजुअल की चीजें हैं, वो सारी चीजें एक ऑर्गेनाइजेशन पे भी लागू होती है, तो मैं आपको बता चुका हूँ। क्लियर है? सो, आपको ये दोनों पॉइंट समझ में आ गए हैं। Then the Act empowered Director General of National Investigation Agency to grant approval for the seizure or attachment of property which the case is investigated by the said agency. अच्छा, अब इस एक्ट में, इस एक्ट को इंप्लीमेंट कौन सी एजेंसी करती है? कोई ना कोई एजेंसी इस एक्ट को इंप्लीमेंट करेगी ना। इस एक्ट को इंप्लीमेंट करने का काम होता है नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी का। किसका होता है? नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी का। इस एक्ट को जो इंप्लीमेंट, मतलब जैसे किसी को अरेस्ट करना, अंदर डालना, ये जो मतलब इस एक्ट की जो बॉडी है, जो बॉडी जिसको इंप्लीमेंट कर रही है वो होती है नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी। क्लियर है? अब इस एक्ट ने क्या हुआ कि जो नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के जो डायरेक्टर जनरल है उनके पास में ये पावर है कि वो उस, उस पर्टिकुलर इंसान की, जैसे मान लो मुझे एक टेररिस्ट डिक्लेयर किया, मुझे मत लो चलो यार ये ज़्यादा हो जाएगा, एक पर्सन को एक टेररिस्ट का उसको वो दिया, ठीक है, कि बोला ये टेररिस्ट एक पर्सन है एबीसी, बोला गया कि ये जो पर्सन एबीसी है ये टेररिस्ट है। अब ये पर्सन रहता है वेस्ट बंगाल में, वेस्ट बंगाल ले लो, कोई भी ले लो, कोई भी स्टेट ले लो, वेस्ट बंगाल में पर्सन रहता है। अब इसकी प्रॉपर्टी एक्वायर करना, सीज करना है ना, ये सब, इन सब की पावर किसको दे दी गई है? इन सब की पावर दे दी गई है नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी को दे दी गई है कि वो बिना स्टेट गवर्नमेंट के परमिशन के ये सारे काम कर सकते हैं। स्टेट गवर्नमेंट की परमिशन नहीं लगेगी। ये सेंट्रल गवर्नमेंट को एक तरीके से पावर दे रही है कि अच्छा उसकी प्रॉपर्टी वहां पे है, चलो आओ उसको सीज कर लेते हैं, अब उनको स्टेट गवर्नमेंट वगैरह से परमिशन लेने की जरूरत नहीं है। The act also empowers the officers of the NIA of the rank of inspector or above to investigate the cases of terrorism in addition those conduct in addition to Those conducted by DSP और ASP और above rank officer in the state. पहले ये सारे केसेस में ना ये स्टेट गवर्नमेंट भी बहुत ज़्यादा हेल्प करती थी, जैसे इनके पुलिस वगैरह इनसे परमिशन लेते थे कि उसे अरेस्ट करना है, उसकी प्रॉपर्टी सीज करना है। लेकिन अब ये सारी पावर सेंट्रल गवर्नमेंट ने अपने पास ले ली है कि अब एक तरीके से इसमें आप ये समझ सकते हैं, इस पॉइंट से लेके आप ये समझ सकते हैं कि यहाँ पे जो पावर है वो टिल्ट हो रही है सेंट्रल गवर्नमेंट के पास, मतलब यूनियन के पास में। तो इसका क्रिटिसिज्म हम क्या ले सकते हैं, फेडरलिज्म के प्रिंसिपल को वायलेट कर रही है, जहां स्टेट और सेंटर को दोनों को इक्वली, जहां स्टेट और स्टेट और सेंटर को दोनों को इक्वली काम करना है, ठीक है। तो इस पॉइंट का क्रिटिसिज्म ऐसा हो सकता है। नाउ अब हम आते हैं कन्विक्शन ऑफ केसेस वाले डेटा पे। According to the data recently presented by Ministry of Home Affairs in Rajya Sabha, only 2.2% of the cases registered under the Unlawful Activities Act 1967 between the year 2016 and 19 ended in convictions by court. ठीक है, the ministry quoted figures from 2019 Crime in India Crime in Crime in India report compiled by National Crime Records Bureau. ठीक है, अब आप देखो कि कितने सारे केसेस फाइल होते हैं और उनका रिजल्ट में सिर्फ इतना ही निकलता है, इतना कम उनका कन्विक्शन रेट है। मतलब इस एक्ट का मिसयूज कितना ज़्यादा होता है, हम कितने सारे लोगों को पकड़ रहे हैं और कितने सारे लोगों को पकड़ने के बाद में पता चलता है कि वो बेगुनाह थे। सो, एक तरीके से इसमें पॉलिटिकल वेंडेटा भी इंक्लूड होता है। क्लियर है? वो ऐसा नहीं है कि इसी सरकार से हो, पहले वाली भी सरकार से, क्योंकि एक्ट तो 1967 से है। ठीक है, ये एक्ट तो 1967 से है। ओरिजिनली इस एक्ट का पर्पस ठीक था कि ये था, लेकिन उसके बाद से इस जो इस एक्ट का जो मिसयूज होने लगा है, कोई भी सरकार हो पुरानी अभी सब सब जो इस एक्ट को अपने अपने अकॉर्डिंग सारी चीज़ों को सारी चीज़ें अपने अपने अकॉर्डिंग अपने पॉलिटिकल मोटिव के हिसाब से यूज़ करने लगी है। क्लियर है? ये वाली चीज़ भी आपको समझ में आ गई। नाउ अब हम आते हैं इश्यूज विद UAPA। ठीक, इश्यूज से पहले लेकिन हम एक बार ये ग्राफ देख लेते हैं जिसमें लिखा है sharp rise, the number of arrest under UAPA jumped by 37% in 2019 compare to 2018। हम डे बाय डे देख रहे हैं तो ये जो ग्राफ है ना, ये जो ग्राफ है ये ऊपर ही जा रहा है। जब पर्सन अरेस्ट हो रहे हैं उनका ग्राफ डे बाय डे ऊपर ही जा रहा है। इतने सारे लोगों को इस एक्ट के तहत अरेस्ट किया जा रहा है और उनका हम कन्विक्शन रेट देखें, उनका अगर हम कोर्ट में रिजल्ट देखें तो वो डाउनफॉल में आता है कि कोर्ट आधे से ज़्यादा लोगों को तो बोल रहा है कि इनने कोई गलती नहीं की थी, इनको UAPA के तहत नहीं लेना था। हो सकता है कोई छोटी मोटी गलती हो तो तुम दूसरे छोटे मोटे प्रोविजंस के तहत उनको आप अंदर कर लो, लेकिन इतना बड़ा प्रोविजन लगाना कि वहां पे छह महीने तक बेल नहीं हो सकती और हम लोग को चार्जशीट फाइल नहीं हो सकती, तो इतना टफ वहाँ पे लेके जाना ये एक बहुत गड़बड़ वाली बात हो जाएगी। और आप खुद ही सोचो, अच्छा चलो कोई छः, कोई दस दिन भी जेल में चला जाता है तो उसके अड़ोस पड़ोस वाले ज़रूर बोलते हैं कि इसने कुछ ना कुछ काम की, कुछ ना कुछ गलत काम किया होगा। तो जब पर्सन छः महीने सात महीने जेल में रह के आता है और तब वो घर को आता है, भले ही उसे कोर्ट ने बाइज्जत बरी कर दिया हो, लेकिन वो जो समाज के चार लोग होते हैं, बात तो वही आती ना, ज़रूर इसने कुछ आतंकवादी गतिविधि करी होगी, ये तो गद्दार है, तो यही वाली बात निकलती है। ठीक है। नाउ इश्यूज क्या है? Undermine the individual liberty. It give the state authority vague power to detain and arrest individual who it believes to be indulged in terrorist activities. Thus the state give itself more power according to than individual liberty guaranteed under article 21 of the constitution. ठीक है, स्टेट अपने आप को ज्यादा पावर देता है, लेकिन क्या इसमें हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का एक प्रोविजन है, कौन सा है? आर्टिकल 21। आर्टिकल 21 का यहाँ पे सीधा सीधा वायलेशन होता है, that is also a fundamental rights, right to life and personal liberty, है ना, इसको भी हम डील कर चुके हैं। तो ये जो एक्ट है ये किसको, कौन से प्रिंसिपल को वायलेट कर रहे हैं? ये आर्टिकल 21 को। ये जो हमारा लॉ है, ये जो एक्ट है, ये हमारी फंडामेंटल राइट्स आर्टिकल 21 को वायलेट कर रहा है। क्लियर है? Then indirect restrictions or right to dissent. The right to dissent is a part of and a parcel of fundamental rights to free speech and expression, therefore cannot be abridged in any circumstances. ठीक है, the UPA 2019 empowers the ruling government under the grab of curbing terrorism to impose indirect restrictions on dissent which is detrimental to which is detrimental to for developing democratic society. ठीक है, कोई भी सरकार इसको अपने खिलाफ यूज करेगी, जो सरकार है उसने इसको इंडिविजुअल पे लगा दिया है, अब जाओ तुम प्रोटेस्ट करने, तुमको UAPA के तहत अंदर कर लेंगे। ठीक है, तो ये कंसर्न्स दिखाए गए थे कि इस तरीके से चीजें होंगी तो ठीक नहीं होगा। क्लियर है? Then under undermines federalism. Federalism वाला भी मैंने अभी आपको समझाया था, फिर वही चीज का रिपीटेशन है कि यहाँ पे जो चीजें हैं वो सेंट्रल गवर्नमेंट ने अपने पास में पावर ले ली है। Then the Hindu June eighteenth editorial, ठीक है, ये एडिटोरियल आया था a judicial pushback to draconian legal regime. ठीक है, ये एडिटोरियल आया था जिसमें UAPA Act के बारे में बताया गया था, उसके बारे में उसका क्रिटिसिज्म एक तरीके से बताया गया था। तो एक बार इस एडिटोरियल को एनालिसिस करते कर लेते हैं, जो कि मैंने आपको प्रेजेंट का बताया था कि इसमें क्या है एंड then way forward क्या है, ये एक्ट में जो कमियां हैं उसे दूर कैसे की जा सकती है, क्या होना चाहिए, हम then उसका एक कंक्लूजन भी निकालते हैं।
The judgment of the Delhi High Court granting bail to the activists is significant for many reasons. इसमें क्या हुआ था कि दिल्ली हाई कोर्ट ने बेल दे दी थी। They have been in jail for over an year without trial, without, without trial for their alleged role in Delhi 2020 riots. ठीक, इनको दिल्ली हाई कोर्ट ने बेल दे दी थी कुछ एक्टिविस्ट को, जो 2020 में जो दिल्ली में दंगे हुए थे उनके तहत, ठीक है। और ये एक साल तक जेल में अंदर थे विदाउट एनी ट्रायल, पता ही नहीं था, ठीक, विदाउट एनी ट्रायल वो जेल में अंदर थे। तो एक बार हम इसमें देखते हैं कि इशू क्या था। The root of the problem lies in section 43D5 of Unlawful Activities Prevention Act UAPA. जो अनलॉफुल, ये जो एक्ट है ना, इसका सेक्शन कौन सा बताया गया है, 43DB, ठीक है। It prevent the release of any accused person on a bail if on a perusal of a case diary और a report made under section 173 of the criminal of the Code of Criminal Procedure, the court is of opinion that there are reasonable ground for believing that the accusation against such person is a prima facie true. अब होता यह है कि मान लो जैसे इनको अंदर किया गया, फिर जो इनिशियल लेवल पे जो हम देखते हैं, जो इनिशियल लेवल पे जो केस डायरी होती है, जैसे किसी को भी अंदर जेल में किया गया तो इनिशियल लेवल पे वो चीज़ डायरी में नहीं लिख के एक पेपर वगैरह में जो लिख देते हैं ना, इनिशियल जो फर्स्ट हैंड जो चीज़ें लिखते हैं, तो तब कोर्ट क्या करता है, तब, तब जो जिसको जेल में अंदर डाल रहे हैं उसको तो बोलने की कोई परमिशन होती नहीं है, और पुलिस वो, और पुलिस वो वाला पेज कोर्ट के सामने रख देता है कि देखो ऐसी ऐसी चीज़ें हैं। अब आप खुद सोचिए कि जब कोर्ट के सामने वन साइडेड चीज़ें रखी होगी, कोर्ट के सामने वन साइडेड चीज़ें रखी होगी, फॉर एग्जांपल मुझे जेल में अंदर डाल रहे हैं, एक लंबे समय के लिए जेल में अंदर डाल रहे हैं, लेकिन जो मेरे खिलाफ जो भी आरोप वगैरह लगे हैं उनको एक पेपर में लिख के और जो कोर्ट, कोर्ट को वो पेपर दिया है तो कोर्ट सिर्फ उन पेपर को देख के ऐसा देखेंगे कि हाँ इन्होंने बोला है कि देखो सिद्धार्थ पटेल ने ये किया है, सिद्धार्थ पटेल ने ये किया है, तो पुलिस सही है यार, जाने दो। यहाँ पे जो पर्सन जिसको हम अंदर डाल रहे हैं उसके पास तो राइट है ही नहीं, वो तो बोल ही नहीं सक-, वो तो बोल ही नहीं सकता। यहाँ पे सिर्फ एक तरफा काम हो रहा है, ठीक है, यहाँ पे सिर्फ एक तरफा काम हो रहा है, सिर्फ उसकी आवाज़ सुनी जा रही है। किसकी आवाज़ सुनी जा रही है? सिर्फ, सिर्फ जो पुलिस के जो लॉयर है, जिसे कि हम प्रोसिक्यूशन बोलेंगे, ठीक है, प्रोसिक्यूशन, सिर्फ उसकी आवाज़ सुनी जा रही है, सिर्फ उनका पॉइंट ऑफ व्यू सुना जा रहा है कि इस, ये इस, इस तरीके से दंगे में इन्वॉल्व था, इसने इस, इस तरीके से क्राइम करने की कोशिश की। उस पर्सन को तो अभी मौका ही नहीं है बोलने का, ठीक है। मौका क्यों नहीं है? क्योंकि सेक्शन 43 जो हमने अभी सेक्शन देखा था, सेक्शन 43 डी फाइव जो है वो सिर्फ और सिर्फ जो प्रोसिक्यूशन है, जो सरकार का, जो पुलिस का वकील है, सिर्फ उसी की बात कोर्ट सुनेगा, उसी की बात कोर्ट देखेगा और कोर्ट बोल देगा कि हाँ भैया इसको अंदर डालो, ठीक है। तो अब तक हम ऐसा देखते हैं, हमने क्या पढ़ा है अब तक बुक्स में कि जस्टिस, जो जस्टिस होता है वो आंख बंद करके सबको इक्वल रखा जाता है, ठीक है, सबकी आप न्याय की नज़र में इक्वल हो। लेकिन क्या इस केस में इक्वालिटी वाली बात हुई है?
इस केस में इक्वालिटी वाली बात नहीं हुई है क्योंकि उस पर्सन की तो बात ही नहीं सुनी जा रही है, वो तो छः महीने तक जेल में ऐसे ही है विदाउट एनी चार्जशीट वगैरह, वो ऐसे ही है, उसकी तो बात भी नहीं सुनी जा रही है और एक तरफा वन साइडेड बातें सुनी जा रही हैं। ठीक है, तो एक तरीके से तो हम बोल सकते हैं आंख भी बंद है और कान भी बंद है। कान भी सिर्फ एक ही चालू है, दूसरा वाला कान बंद है जो कि दूसरा ओपिनियन सुनने के लिए वो बंद हो गया, सिर्फ एक एक ही कान चालू है, तो ऐसा बोल सकते हैं ना। ठीक, Now importance of bail. For this reason, bail becomes of utmost importance. If, if an individual is not able to secure bail from the court, they will languish as under trial in prison for duration of case no matter how many year it takes. ठीक है, अब आपको भी पता है कि केसेस इंडिया में बहुत सारे हैं, डेट पे डेट मिलती है ना, तारीख पे तारीख वाली बात है। ठीक, तारीख पे तारीख मिलती है। अब ऐसे में इंसान को बेल देना ज़रूरी है ना। हो सकता है कि मान लो मेरे खिलाफ कोई केस चल रहा है, वो केस अभी उसकी आज डेट आई, फिर एक महीने बाद, फिर दो महीने बाद, फिर एक साल बाद, फिर छः महीने बाद, तो क्या तब तक मैं जेल में रहूँगा? हो सकता है मैं बेगुनाह हूँ, सामने वाले ने मुझे जानबूझ के फंसाने की कोशिश की हो। तो इसलिए बेल का ये प्रोविजन रहता है कि बेल दे दी जाए, जब तक गुनाह कबूल नहीं होता तब तक उसे बेल दे दी जाए कि ठीक है अभी तो गुनाह कबूल नहीं हुआ है, लेकिन वो पुलिस की निगरानी में रहेगा, जिस दिन उसे बुलाया जाएगा उस दिन वो पुलिस के सामने पेश होगा, कोर्ट के सामने पेश होगा, फिर आगे की सुनवाई करेंगे। इसलिए बेल का प्रोविजन है। लेकिन UAPA Act में बेल का प्रोविजन नहीं है, यहाँ पे नो बेल, यहाँ पे बेल वाला कोई प्रोविजन है ही नहीं। ठीक, In ordinary circumstances, when considering the question of bail, a court is meant to take into account a range of factors. ठीक है, अब बेल देते वक्त कोर्ट कौन कौन से कोर्ट बहुत सारे फैक्टर्स देखते हैं। ऐसा नहीं है कि मैंने बेल मांगी तो बेल ऐसे दे दी, बहुत सारे फैक्टर्स देखे जाते हैं। वो कौन कौन से होते हैं? Flight risk, whether he or she might tamper with the evidence or attempt to influence the witness, gravity of the offence, कितना ऑफेंस कितना मजबूत है पहले ये देखेंगे, मैंने छोटा मोटा क्राइम किया, बड़ा क्राइम किया, फिर क्या चांसेस हैं कि मुझे बेल मिल जाएगी तो मैं एविडेंस जो है उनको टेम्पर करूंगा, उनसे कुछ छेड़खानी करूंगा, या फिर मैं देश छोड़ के चला जाऊं। तो ये बहुत सारी चीजें देखी जाती है बेल देते टाइम पे। ठीक, लेकिन इस एक्ट के तहत बेल नहीं दी जाती है। ये तो आपको बताया गया है कि बेल की जरूरत क्यों है। Clear? Now determining the truth. Under the classical vision of criminal justice, truth about the innocence or guilt can only be determined after the evidence of both the prosecution and defense have been subjected to the rigors of cross examination. अब सच पे पहुंचने के लिए, सच पे पहुंचने के लिए क्या होता है, दोनों तरफा बातें सुननी होती है। अब एक तरफा बातें सुन के आप ये नहीं बता सकते कि हाँ उसको जेल में डालो, ये नहीं करना चाहिए। सच के लिए अगर आपको ट्रुथ तक पहुंचना है तो आपको दोनों तरफ की बातें सुननी होगी। ये आप एक्ट में इसको आप क्रिटिसाइज कर सकते हो, जो कि एडिटोरियल में भी था। इस प्रोविजन को हम लोग क्रिटिसाइज करेंगे, ठीक है, जब इस एक्ट की बातें आएंगी तो। क्लियर है?
सो, ये भी हमें पता है। बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट भी चले थे कि इस एक्ट को रिपील कर दिया जाए, रिपील यूएपीए, इसके तहत बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट, जैसे सेडिशन को लेके प्रोटेस्ट नहीं चलते वैसे इसके लिए भी चलते हैं, ठीक है। It is here that section 43 D five of the UPA plays such a damaging role, ठीक है, that short circuits the core assumption. For the grant of bail, it only look at the possibility of one side evidence, that is prosecution. It binds the court to look only the case diary or the police report which has not been challenged by the cross examination and require that the bail be denied as long as unchallenged prosecution case appear to be the prima facie true. ठीक, अब यहाँ पे वही वाली बात है, उसी का रिपीटेशन है कि इसका एक डैमेजिंग रोल इसने यही कर दिया है क्योंकि यहाँ पे सिर्फ एक वन साइड बातें सुनी गई है, दूसरी साइड की नहीं सुनी गई है। वो ऐसा होता है ना, आप लोग जब कोई भी अपने मूवी का सीन देखा होगा, कोर्ट में जब बातें चलती है, अगर एक तरफा बातें हो तो मज़ा नहीं आता ना, लेकिन दूसरी तरफा बातें हों कि उस रात उसका मर्डर हुआ था तो ये उस दिन उसी घर में थे, तो सामने वाला वकील क्या बोलता कि उस घर में होने से ऐसा थोड़ी ना होता है कि इसने मर्डर कर दिया। तो ऐसे ऐसे ये चीज़ों ऐसे चीज़ें ब्रॉडन होती ना। अब एक, एक ही तरफ, एक ही तरफ से सिर्फ बातें आ रही है कि नहीं, एक ही तरफ से बातें आ रही कि नहीं ये वहीं था तो इसी ने मर्डर किया होगा, तो सामने वाले को लगेगा हाँ यार सही बोल रहा। या फिर मैं सिर्फ आपको यूएपीए का सिर्फ और सिर्फ नेगेटिव इफेक्ट बताऊं तो आपको लगेगा कितना बुरी चीज़ है। या जैसे मैंने स्टार्टिंग में इसकी पॉजिटिव चीज़ें बताई थी, थी कि ये क्यों ज़रूरी है, एक्ट की ज़रूरत क्या है, तब मैंने आपको पॉजिटिव बताया था। या सिर्फ मैं आपको पॉजिटिव ही पॉजिटिव बताऊं तो हो सकता है आपको लगे कि पॉजिटिव ही तो है, इसमें नेगेटिव की क्या ज़रूरत। तो इसलिए हम दोनों पॉइंट्स को लेते हैं ना कि ज़रूरत क्यों है इस एक्ट की। इस एक्ट की कहीं ना कहीं ज़रूरत भी है, लेकिन कहीं ना कहीं इस, इस एक्ट का मिसयूज़ भी हो रहा है। कुछ प्रोविजन इस एक्ट में ऐसे हैं जो ठीक नहीं है, बाकी तो सब ठीक है। तो अब आपको एक ओवरऑल अंडरस्टैंडिंग लग रही है ना कि पूरी पिक्चर है क्या, क्लियर है। सो, ये वही वाली चीज है, ठीक। Now in short, unless the police prepared, ये वही वाली चीज है। इवन the outlandish और Trump cases can sound convincing until the people have chance to integrate and challenge them. वही वाली चीज देखी गई है इसमें कि कैसे यहाँ पे पूरी पुलिस के पास में पावर है और पुलिस ही इन सारी चीजों को डिफाइन करती है, ठीक है। पुलिस ही सारी चीजें, पुलिस ही सारी चीजें देती है कोर्ट को, और कोर्ट उन्हीं की चीज मान के और आगे आगे उस हिसाब से प्रोसीड किया जाता है और वो जेल में चले जाते हैं। Even though section 48 D5 departs from nearly basic principles of criminal justice, ये बेसिक प्रिंसिपल से डिपार्ट है। कौन से बेसिक प्रिंसिपल की बात है? प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस। कौन सा नेचुरल जस्टिस का प्रिंसिपल है? हमने ऐसा सुना है कि किसी को भी सजा नहीं मिलनी चाहिए जब तक, ठीक है, हम एक बार उसका पक्ष नहीं सुन ले, ठीक है, किसी भी निर्दोष को सजा नहीं होनी चाहिए, या सजा देने से पहले एक बार उस व्यक्ति का हम लोग एक कम से कम उसकी बात तो सुन ले। तो ये जो एक नेचुरल जस्टिस है, एक जो बेसिक जो प्रिंसिपल होते जस्टिस का, वो इस एक्ट के तहत वॉयलेट हो रहा है। On this basis, the court, court judgment notes that UAPA is meant to deal with terrorist offences. Its application must be limited to the act that can reasonably fall within the Plausible understanding of terrorism. अब कोर्ट ने ये बोला है कि ये जो एक्ट है ये एक्ट टेररिज्म के लिए है, तो प्लीज़ सरकार कोशिश करे कि सारी चीज़ें टेररिज्म के इर्द गिर्द ही करे। जैसे अब कोई राइट्स वगैरह में चीज़ें हुई है, बहुत एक लंबा प्रोटेस्ट चल रहा है, हो सकता है उस प्रोटेस्ट में वायलेंस भी हो गया हो। अब वायलेंस में ये चीज़ें पता लगा पाना किसने किया है किसने नहीं किया है, क्या हो रहा है, इतनी बड़ी मतलब इतनी बड़ी सिचुएशन है। अब उस टाइम वो उस टाइम पे वायलेंस हो रहा है और कोई दो चार लोग वहाँ हैं, अगर आप उसको उस टाइम पे अंदर लेके जा रहे हो तो ऐसा थोड़ी ना चलेगा। या फिर कोई आपके खिलाफ डिसेंट प्रोटेस्ट कर रहा है, आप उसको उठा के अंदर लेके चले जाओगे इस एक्ट के तहत, तो ये तो गलत है ना, ठीक है। Terrorism is a term of art and not a word that can be thrown around loosely. ये कोई ऐसा शब्द नहीं है जो इसको हर कहीं पे यूज कर दिया है। टेररिज्म, कोई भी एक्टिविटी को हमने टेररिज्म डिफाइन करने लग गए कि हाँ ये टेररिज्म है या ऐसा नहीं है, ठीक है। Thus to attract the provision of UAPA, the judgment holds the charge sheet must reveal factual, individualized and particular allegation linking to the terrorist attack. The judgment then find that even if the police claims are taken to be true, no allegation exists. उसी जजमेंट के बारे में जो हमने एडिटोरियल के बारे में डिस्कस कर रहे हैं उसी के बारे में है। उसमें यही बताया गया है कि हमें ये नहीं लगा कि जो पुलिस, पुलिस ने एलिगेशंस लगाए वो सारे ट्रू हैं। The judgment therefore hold that even prima facie a case under the UAPA does not merit out and therefore there is no question of application of section 43D5। ठीक, तो ये उसी एडिटोरियल का एक डिस्कशन है। अब उस एडिटोरियल से हमारा लॉन्ग टर्म में देखें तो कुछ लेना देना नहीं है, लेकिन उस एडिटोरियल में हमें ये इस सेक्शन को ध्यान रखना है कि कभी भी यू, UAPA पे कोई भी क्वेश्चन आया so we can mention this thing, ठीक है। और जो मैंने आपको और भी जो चीज़ें बताई है वो सारी चीज़ें हम मेंशन कर सकेंगे। Now coming to the last part, हमने सारी चीज़ें देख ली, उसकी अच्छी चीज़ क्यों ज़रूरत थी क्यों नहीं थी, उसको कैसे इंप्लीमेंट किया गया, क्या क्या चेंजेस आए, क्या क्या अमेंडमेंट आए, कैसे उसका सरकार मिसयूज़ करती है, कोई भी सरकार हो। अब बात है वे फॉरवर्ड की, preventing misuse. Terrorism is undoubtedly a big threat and must be tackled with stringent counter-terrorism law, but only if provision of UAPA are followed in letter and spirit, without it is cautious usage to wrongfully implicate individuals. Terrorism बिल्कुल एक बहुत ही ऐसा सीरियस चीज़ है, हम उसको एकदम लाइटली नहीं ले सकते हैं और इस और उस चीज़ से डील करना भी ज़रूरी है। हम सब चीज़ ऐसे छोड़ नहीं सकते कि चलो डील हो जाएगी, लेकिन जो लॉज हैं उनका मिसयूज़ नहीं होना चाहिए। आप थोड़ी सी डेफिनेशन उसकी डिफाइन करो, थोड़ी सी एक बेटर वे में उसकी डेफिनेशन डिफाइन करो। जो प्रोटेस्ट वगैरह कर रहे हैं उनको अंदर मत डालो, ऐसा मत करो। जो लॉ जिस पर्पस के लिए है उस पर्पस के लिए उसे यूज़ करो, ये सरकार का काम है, उसका मिसयूज़ मत, उसका मिसयूज़ मत करो। Maintaining balance between fundamental freedoms and interest of the state. सरकार का मेन काम है कि वो एक बैलेंस बना के रखे, ठीक है, कि लोगों के फ्रीडम को भी प्रोटेक्ट करना है, then interest of the state, security भी मेंटेन करना है। तो गवर्नमेंट का काम है कि वो एक बैलेंस बना के चले, ऐसा नहीं है कि वो सिक्योरिटी के नाम पे लोगों को इतनी अंदर कर ले कि वो लोगों के राइट्स भूल जाए। सिक्योरिटी एंड राइट्स दोनों का बैलेंस होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
Judicial review. There is a greater role for judiciary here to carefully examine the cases of alleged misuse. Arbitrariness and subject under law should be checked through judicial review. Judiciary को बहुत कॉन्शियसली एक्ट करना चाहिए इन चीज़ों में, जुडिशरी को बहुत अच्छे से इन सारी चीज़ों को देखना चाहिए और जुडिशरी को एक इम्पार्शियल वे में सारी चीज़ों के तहत एक्ट करना चाहिए, क्योंकि एक बार हम सरकार से तो ऐसी उम्मीद कर सकते हैं कि सरकार किसी को भी अंदर डाल सकती है, लेकिन जुडिशरी पे हमारा ट्रस्ट है, कॉन्फिडेंस है, तो जुडिशरी को बहुत अच्छे से एक्ट करना चाहिए। लेकिन जुडिशरी के अपने ही बहुत सारे प्रॉब्लम है, पेंडिंग ऑफ केसेस ये वो, तो पता नहीं कब क्या, कब नंबर आएगा, क्या होगा, तो वो एक अलग डिबेटेबल इशू है जो कि आपको पता है। Now Delhi High Court judgment indicates a pathway forward in the quest for finding a balance between citizen civil rights and imperative of anti-terror, anti-terrorism legislation such as UAPA, a position under which citizens can be jailed for years on end. Uh, citizens can be jailed for years on end just on the basis of police reports, case diaries with court pre with court precluded from granting them bail is completely inconsistent with democracy and redolent of authoritarian or tyrannical states. अब इसमें यही बताया गया है कि सिटीजन्स को सिर्फ पुलिस डायरीज पे, ठीक है, अंदर कर लिया जाता है, कोर्ट के पास में ये पावर नहीं है, कोर्ट, कोर्ट ये सारी चीज़ें देख नहीं सकता है। ये सारी चीज़ों को अगर हम देखें तो ये इनकंसिस्टेंट है एक डेमोक्रेटिक स्टेट के लिए। हम डेमोक्रेसी की बात करते हैं और अगर ऐसे लॉज हैं तो ये चीज़ें ठीक नहीं हैं। और जैसे जैसे सोसाइटी इवॉल्व होती है ना, वैसे वैसे चीज़ों को ख़त्म होना चाहिए, चीज़ों को कम होना चाहिए, ठीक है। हम जैसे जैसे सोसाइटी इवॉल्व हो रही है वैसे वैसे ऐसे लॉज हम और मजबूत करते जा रहे हैं, लेकिन इस टाइम पे इन लॉज को कम करने की ज़रूरत है। इन लॉ का होना ज़रूरी है क्योंकि एक्टिविटीज़ होती रहती है, हम उनको कैसे पकड़ेंगे टेररिस्ट वगैरह को, उनके ऑर्गेनाइजेशन बैन वगैरह करना, ये चीज़ें ज़रूरी हैं, लेकिन इनकी लिमिट, इनकी एक लिमिट होनी चाहिए, ये हर किसी पे यूज़ नहीं करना चाहिए। I hope आपको पूरी ये चीज़ क्लियर होगी। आपको आपका ओपिनियन बनाना है, मेरा ओपिनियन आपको नहीं लेना है। मेरा काम यह है कि बस आपके, आपकी एक जो होलिस्टिक अंडरस्टैंडिंग है ना, मेरा काम है कि मैं उसका एक जो आपके व्यूज़ है उसको ब्रॉडन कर दूं। बाकी आपको आपके व्यूज़ से आपके व्यूज़ देखना है, प्लस कोई भी चीज़ करो। देखो हम यहाँ पे मजाक करने तो नहीं है ना, आप लोग भी ये वीडियो देख रहे हो तो मजाक करने तो नहीं हो, आप इसलिए हो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से क्या ज़रूरी है। So exam point of view के नज़र रखते हुए ये चीज़ें बताई गई हैं। ये पॉइंट्स आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू में कैसे लिखना है, उसको बचाना कैसे, इस एक्ट को, इस एक्ट को क्रिटिसाइज कैसे करना है, एक ओवर, ओवरऑल चीज़ एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बनाई है, ठीक है। तो किसी को भी मतलब ऐसे पॉलिटिक्स में जाने की ज़रूरत नहीं है, आपको आपका एग्ज़ाम क्रैक करना है, एग्ज़ाम क्रैक करो। ऐसे क्वेश्चंस आते हैं और हर इंसान को दोनों चीज़ के लिए प्रिपेयर होना चाहिए। अगर कोई भी इशू है, ये इशू है तो इस इशू को आपको बचाते भी आना चाहिए, इस एक्ट को बचाते भी आना चाहिए और इस एक्ट को क्रिटिसाइज़ करते भी आना चाहिए। लक्षद्वीप इशू है तो उसको आपको बचाते भी आना चाहिए, उसको क्रिटिसाइज़ करते भी आना चाहिए, दोनों ज़रूरी है, ठीक है। क्योंकि अगर हमसे क्वेश्चन ऐसा पूछ लिया गया है कि दिन को रात प्रूफ करो तो हमें प्रूफ करना ही है अगर हमें एग्जाम क्रैक करना है तो। और अगर ऐसे ही देखना है तो फिर आपका ओपिनियन है, आपको जो अपना ओपिनियन रखना हो वो आप रखिए, ठीक है। तो मुलाकात होगी आपसे नेक्स्ट लेक्चर में। I hope आपको ये सब कुछ समझ में आया होगा। सो, धन्यवाद।